वैसे तो यह वीडियो मुझे बनानी नहीं थी लेकिन मेरे कमेंट सेक्षन में मुझसे यह सवाल इतना पूछे गया है मेरी हर DSA की वीडियो में पूछा गया कि अबुलवरी वर्सिस लवबबर दोनों के कॉर्स में से कौन सा बेटर है यह कंपैरिजन ही फियर नहीं है लेकिन इसलिए मेरे को यह वीडियो लेकि आनी पड़ रही हो कि हर कमेंट का जबाब नहीं दे सकता हूं बहुत मलब हर तीसरा कमेंट या दूसरा कमेंट यह है कि अबढ़ने की के यहां पर मैं बात कर रहा हूं युडैयमी कोर्स की और लवबबर की जो DSA प्लेलिस्स चालू अउस वाले प्लय कोर्स की राइट तो अबढ़ने से स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको क्लियर करूं कि यह कोर्स सोली dependent है basics पर ठीक है और data structure की implementation पर ठीक है implementation ये बात आप दिवांग में डाल लो basics और data structure की implementation का मतलब क्या होता है कि आपको link list जैसे है तो आपको link list create कैसे करनी है ठीक है link list में node डालना कैसे है उसमें node delete कैसे करना है link list में node search कैसे करना है ये चीज़ें इसमें है ठीक है लेकिन link list पर based जो problem होंगी वो काफी basic level होंगी advanced level नहीं होंगी जो कि आपकी generally companies में पूछी जाती है तो यह है basics plus theory अगर आप theoretical की बात करो जो आपका theory के paper आते हैं तो आप तो exams भी offline होंगे तो आपको यह चीज़ करने ज़र रही है तो जो academics की theory आती है उस based पर यह course आधारित है आप इसको placements के लिए यह नहीं सु सकते placements के लिए आपके basics बहुत अच्छे cover कर देगा लेकिन जो problem solving के question आते हैं वो इसमें नहीं है मैं कितनी बार इसको clarity से बोलूं नहीं है जैसे कि अगर एक question के reverse a linked list in the size of k of size k ठीक है k size के group में आपको reverse करना है linked list को यह चीज़ इसमें नहीं मिलेगी क्योंकि यह problem solving का question आगया वो इसमें नहीं है इसमें क्या है linked list का implementation ठीक है इस त्यादा और मैं नहीं बता सकता अब जैसे BST है तो BST बनाते कैसे हैं यह आपको मिल जाएगा ठीक है कि BST हमें construct कैसे करना है BST में note कैसे डालना है BST में deletion by copying क्या होता है deletion by merging क्या होता है यह वाले methods ठीक है यह सब आपको इसमें मिल जाएगा लेकिन अगर मैं यह कहूं कि BST में ऐसे आपको questions मिलें कि भाई जो मतलब जो problem solving पर आदा रहते हैं जैसे के what is the minimum absolute difference between any two notes of binary search tree इस ताइप का question यह नहीं मिलेगा यह चीज़ आप clear करके दिमाग में चलो I think अब मेरे को लगता है अब आपको इतना समझ में आ गया होगा रिकर्जन और DP में वो questions हैं जो आपके basics को clear करते हैं ठीक है? रिकर्जन और DP इसमें चीज़े basics को cover करके ली गई है कि start कैसे करते हैं ठीक है? जैसे कि सबसे basic problems होती है 01 knapsack, ठीक है, यह problem सबसे basic होती है, coin change, यह basic problem है, ठीक है, यह चीज़ें इस course में cover कराई गई है, जो आपके academic perspective से होती है, ठीक है, यह पढ़कर आपके basics हो जाएंगे, problem solving नहीं हो पाएगा, basics और problem solving में बहुत अंतर होता है, problem मतलब उस data structure पर आधरित कोई problem, जिसमें वो use होग अगर आप beginner हो, हो सकता है, आपको यह चीज़ नहीं मालूम हो, तो यह course इस चीज़ के लिए, basics जो आपका academics में आता है, उसके लिए, ठीक है, लबबबर course की बात करते हैं, इसमें आपके basics तो है, देखो, अबदुलबली का course जो है, वो काफी पुराना हो चुका है, बहुत solving के, लेकिन तब hiring का skill बहुत ही कम था, मतलब Amazon में job is like, कि क्या कर लिया भाई तुमने, मतलब वो एक बड़ी बात थी, आज से, अगर मैं 7 साल, 8 साल पहले की बात करूँ, क्या कर लिया भाई, यह तो hiring नहीं करती, अब तो TCS के बराबर तो hiring हो रही है, इन companies की, तो अब वो नहीं रह गया एक, जो swag होता है, ठीक है, तो मतलब अब यह बहुत जाद ही चल रहा है, तो fancus work obviously है, लेकिन उस time की बात एक अलग थी, तो अब यह वाले course बहुत आ गए, problem solving तब इतना नहीं था, तो लव बबबर की course में क्या है, इसमें problem solving पे focused course है, ठीक है, problem solving पे focused course है, अ अब मर्जी आपकी है कि आपको किस से पढ़ना है, मैं already सबका review कर चुका हूँ, तो बार-बार एकी चीज नहीं बताऊँगा, तो वो आप review वाली वीडियो से जाके लेख सकते हो, पिंड कमेंट में आ रही होगी, एक DSA resource की list, ठीक है, तो basics भी इस course में है, अब मर्जी या आप एक experienced teacher से पढ़ना चाहते हो, जो whiteboard पर पढ़ाता है, हो सकता है, आपको यह वाली trick अच्छी लगे, तो आप इस पर आकर्शित हो, ठीक है, तो आप इस से पढ़ना चाहते हो, या इस से पढ़ना चाहते हो, यह आपके ऊपर है, लेकिन यह वाला code solely problem solving पर बेस्ट ह आप पर जो placements में question पूछे जाते हैं, वो इसमें थोड़ी से focus दे कराये जाते हैं, जैसे यह मैंने question बताया, अब जैसे अगर मालोग जैसे trees वगरा चालू हो, मतलब इस course में चालू हुए, तो ऐसा नहीं कीवल construction बता दिया, आप जैसे यह भी बताया कि मतलब उस पर based problems कै जैसे होती है, जो जैसे मतलब जो placements में पूछी जा सकती है, link list पर based problems क्या होती है, जो placements में पूछी जाती है, तो केवल construction नहीं है, उन पर based problems भी है, तो यह course इस course से obviously ज्यादा वास्ट है, लेकिन सीधे problem solving पर आप नहीं उतर सकते, यह भूत दिमाग से उतार देना, यह course की playlist, आप मुझसे क्यों पूछ रहे हो, इस course की, free में डली हैं videos, मतलब अब्दुलबरी सर की, obviously Udemy की नहीं, अब्दुलबरी सर की कुछ videos डली है, free में, आप YouTube पर जाके playlist में चेक कर लो, आपको कैसा लग रहा है बढ़ाना, लग बबबर, obviously पूरा free है, दो-दो वीडियो strong हो जाएगा, basics strong हो जाएगा, placement आपको इससे मिलेगा, ठीक है, placement आपको इससे मिलेगा, आप इसको करके एक बड़ी company को करने की नहीं सूच सकते, क्योंकि इसमें problem solving की question नहीं है, ठीक, यह बात clear है, clarity है, किसी को बुरा लगता है, लग जाए, मुझे कोई मतलब नहीं है, ल हमेशा ध्यान रखना, आजकल लीट कोट काभी popular है, लीट कोट से सीधे सीधे question उठाके companies देती है, लीट कोट करना बहुत जादे important हो गया है, तो यह major difference है, अब भी आपको clear हो गया होगा, और अगर नहीं किया होगा होगा, तब भी आप comment section में पूछो, मैं separate videos बनाके clear करू right, तो that's all about it, और अगर कोई भी आपको idea हो, मतलब कोई भी आपको इस ताप का doubt हो, मैं separate video बनाने को तयार हो, मैं लिखूंगा comment section में, तो आप comment में डाल देना, separate video भी आजाएगी थोड़े दिनों बात, आपको जो भी doubt, right, okay, so thank you.